ड्रामे की स्टार्टिंग में हमें युनजो शाओशी को भागते हुए दिखाते हैं। गुंडे कहते हैं कि फू फैमिली के यंग मास्टर ने हमें करोड़ों की कीमत दी है उस लड़की को पकड़ने के लिए। पिछली बार मैंने उसे अंधा कर दिया था, पर फिर भी मैं उसे पकड़ नहीं पाया, लेकिन इस बार मैं उसे बच के जाने नहीं दूंगा। भागते भागते युनजो गिर जाता है, जिससे उसके पैर में चोट लग जाती है। वो कहता है कि अब मैं भाग नहीं पाऊंगा, उनका टारगेट मैं हूँ, तुम यहाँ से चली जाओ। तब शाओशी युनजो के कपड़े उतारकर खुद पहन लेती है। वो कहती है कि मैं उन्हें तुम्हारे कपड़े पहनकर डिस्ट्रैक्ट करूंगी। युनजो उसे ऐसा करने से मना करता है। वो कहती है कि तुमने अभी तक मुझे देखा नहीं है, तुम्हें अच्छे से जीना होगा, जब हम अगली बार मिलेंगे तो तुम मुझे प्रोटेक्ट करोगे। और वो युनजो से अपना हाथ छुड़ाकर भाग जाती है। युनजो उसे लंगड़ाकर चलते हुए ढूंढने लगता है। तभी वहाँ युनजो का छोटा भाई आ जाता है। वो कहता है कि भाई आप दो महीनों से कहाँ थे, हम पागलों की तरह आपको ढूंढ रहे थे और आपकी आंखों को ये क्या हो गया है। युनजो कहता है कि गुंडे मुझे चारों ओर ढूंढ रहे हैं और एक लड़की जिसका नाम शाओशी है, तुम्हें उसे सेफली मेरे पास लाना होगा। दूसरी तरफ शाओशी जंगल में बेहोश पड़ी होती है। तभी वहाँ फैंग अपनी मदद से कहता है कि यहाँ एक लड़की पड़ी हुई है। वो लोग शाओशी को पकड़कर उठाते हैं और उसे कहते हैं कि तुम कौन हो और तुम्हारे पेरेंट कहाँ हैं। शाओशी कहती है कि मैं कहाँ हूँ, मुझे कुछ भी याद नहीं है। इसके बाद हमें पाँच साल बाद का सीन दिखाते हैं जहाँ शाओशी अपने खिलौने की दुकान लगाकर उन्हें बेचती है। तभी एक लेडी कहती है कि मैंने सुना है कि तुम्हारा भाई हॉक्स कॉलेज में गया है, वो कॉलेज इस शहर का सबसे बड़ा कॉलेज है। शाओशी कहती है कि मेरा भाई एक हार्ड वर्किंग और टैलेंटेड लड़का है, मैं कुछ भी करके उसके कॉलेज का खर्चा उठाऊंगी। तभी एक लेडी शाओशी को अपने पास बुलाती है। वो कहती है कि किसी लड़के को जिंदा दफनाया जा रहा है, ये तुम्हारा भाई ही है ना। फैंग के क्लासमेट मिलकर उसे बुली कर रहे होते हैं। वो शाओशी के भाई को दफनाने का लाइव ब्रॉडकास्ट कर रहे होते हैं। दूसरी तरफ युनजो शाओशी की डॉल को देख रहा होता है जो उसने और शाओशी ने मिलकर बनाई थी। वो कहता है क्या तुम इस डॉल की तरह ही दिखती हो, ये तो बिल्कुल एक पिग की तरह लग रही है। और वो उसका मजाक उड़ाने लगता है। शाओशी कहती है कि मुझे मेरी डॉल वापस करो और वो उससे डॉल छीनने लगती है, जिससे वो युनजो के ऊपर गिर जाती है। प्रेजेंट में युनजो कहता है कि पाँच साल हो गए हैं, तुम कहाँ हो। तभी वहाँ सेक्रेटरी आ जाता है। युनजो उससे कहता है कि शाओशी मिली। सेक्रेटरी कहता है कि इस बार आपका भाई खतरे में है। जो लोग फैंग को बुली कर रहे होते हैं उनमें युनजो का भाई यूशाहो भी होता है। वो कहता है कि इस मोटी चमड़े वाले लड़के को मार मार कर मेरे हाथों में चोट लग गई। तभी उसका फ्रेंड कहता है कि ऐसा चलता रहा तो कुछ गलत हो जाएगा। तभी यूशाहो की गर्लफ्रेंड कहती है कि युनजो का भाई इस कॉलेज का डायरेक्टर है, तुम्हें किस बात का डर लग रहा है। तभी वहाँ शाओशी भी आ जाती है और अपने भाई को छुड़ाने लगती है। वो कहती है कि मेरे भाई के साथ ऐसा किसने किया। यूशाहो कहता है कि ऐसा मैंने किया है। शाओशी कहती है कि तुम कौन हो और मेरे भाई को बुली क्यों कर रहे हो। यूशाहो कहता है क्या मुझे इसे मारने का कोई रीजन चाहिए होगा, ये बिना माँ बाप का लड़का है, ये इसी लायक है। हमारे जैसे अपर क्लास में पैदा होने वाले बच्चे ही इस कॉलेज में रहने के लायक हैं और कचरे को वहीं रहना चाहिए जहाँ वो बिलोंग करता है। शाओशी कहती है कि मेरा भाई बेवकूफ नहीं है, उसने अपने एबिलिटी के दम पर इस कॉलेज में एडमिशन लिया है।
युशाओ शाओशी के क्लोज आने लगता है। वो कहता है कि तुमसे कितनी अच्छी स्मेल आ रही है और वो उसे टच करने लगता है। तब शाओशी उसे धक्का देकर थप्पड़ मारने लगती है, पर युनजो आकर उसका हाथ पकड़ लेता है। वो कहता है कि तुम खुद को समझती क्या हो, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे भाई को मारने की। शाओशी कहती है क्या तुम्हें पता भी है कि तुम्हारा भाई अभी क्या कर रहा था। तभी वहाँ कॉलेज का प्रिंसिपल भी आ जाता है। वो युनजो से कहता है कि इतने छोटे से मैटर के लिए आप यहाँ क्यों आए हैं, ये तो बस क्लासमेट की छोटी सी लड़ाई है। शाओशी उससे कहती है कि मेरे भाई को दफनाया जा रहा था और आप कह रहे हैं कि छोटी सी लड़ाई है। युशाओ अपने भाई से कहता है कि ब्रदर हम तो सिर्फ मजाक कर रहे थे, देखो मेरे हाथ में भी चोट लग गई है। तभी उसका फ्रेंड कहता है कि ये लड़की हमसे पैसे ऐंठना चाहती थी, जब युशाओ ने उसे मना किया तो ये हमें ब्लेम करने लगी। शाओशी कहती है कि ये झूठ कह रहा है। युनजो कहता है कि मैंने तुम्हारे जैसी कई लालची लड़कियां देखी हैं, ऐसे लोगों को कॉलेज में नहीं रहना चाहिए वरना कॉलेज की रेपुटेशन खराब हो जाएगी। और वो प्रिंसिपल से कहता है कि इसके भाई को कॉलेज से निकाल दो। प्रिंसिपल कहते हैं कि ज्यादा गुस्सा होने की जरूरत नहीं है। फैंग को ऑटिज्म है, वो एक होनहार लड़का है, इस साल वही इस कॉलेज का स्पेशल एडमिशन स्टूडेंट है। युनजो प्रिंसिपल को आंखें दिखाने लगता है। तब प्रिंसिपल कहता है कि ठीक है, मैं इसे निकालने के प्रोसेस को पूरी करता हूँ। शाओशी प्रिंसिपल से कहती है कि आप मेरे भाई को क्यों निकाल रहे हैं, आप जानते हैं कि सारी गलती इन लोगों की है। प्रिंसिपल कहता है कि कॉलेज मिस्टर फू का है, तुम उनसे बराबरी नहीं कर सकती, मेरी मानो तो जल्द से जल्द उनसे माफी मांग लो वरना कोई भी कॉलेज तुम्हारे भाई को एडमिशन नहीं देगा। शाओशी अपने भाई के फ्यूचर को बचाने के लिए युनजो से बैक करने लगती है। वो कहती है कि सारी गलती मेरी थी, मेरे भाई का इसमें कोई दोष नहीं है, मैं आपके भाई से माफी मांगती हूँ। युनजो कहता है कि नील डाउन होकर माफी मांगो, ये कोई माफी मांगने का तरीका नहीं है। तब शाओशी नील डाउन होकर माफी मांगने लगती है। तभी युनजो का भाई वह वाइन की बोतल फोड़ देता है और कहता है कि अगर तुम इस पर बैठकर माफी मांगोगी तो मैं तुम्हें माफ कर दूंगा। शाओशी कांच पर नील डाउन होकर माफी मांगने लगती है। युनजो प्रिंसिपल से कहता है कि ठीक है, इसके भाई को कॉलेज से मत निकालो, पर इसने मेरे भाई को बुली किया है, इसे पनिशमेंट जरूर मिलनी चाहिए, और वो वहाँ से चला जाता है। इसके बाद सीसी जो कि युनजो की मैड रहती है, वो उसके भाई का ब्रेसलेट लेकर आती है। प्रेजेंट में दिखाते हैं कि शाओशी युनजो के हाथ में ब्रेसलेट देखकर कहती है कि ये कितना खूबसूरत है। युनजो कहता है कि मेरे परिवार की विरासत है, दुनिया में ऐसे सिर्फ दो ही ब्रेसलेट हैं, दूसरा ब्रेसलेट मेरे भाई के हाथ में है। फिर वो ब्रेसलेट को शाओशी को पहना देता है। शाओशी कहती है कि ये बहुत महंगा है, मैं इसे नहीं ले सकती। युनजो उसे अपनी तरफ खींचता है, जिससे उन दोनों के बीच में किस हो जाती है। प्रेजेंट में शाओशी वही ब्रेसलेट पहनकर अपने पैरों पर मेडिसिन लगा रही होती है। तभी फैंग वहां आकर उससे माफी मांगने लगता है। शाओशी कहती है कि मैं तुम्हारी बहन हूँ, अगर तुम्हारी मदर और तुमने मुझे उस दिन बचाया नहीं होता तो मैं कब की मर चुकी होती। अब मदर जा चुकी है, तुम्हारा ख्याल रखना मेरी जिम्मेदारी है। इसके बाद कॉलेज में एक पार्टी होती है जहां यूशाओ फिर से फैंग को बुली करने लगता है। शाओशी अपने भाई को देखकर युनजो से लड़ने लगती है। युनजो कहता है क्या तुम अपने भाई को कॉलेज से निकलवाना चाहती हो?
शाओशी उससे माफी मांगने लगती है। वो कहती है कि इस बार मैं आपके लिए गिफ्ट लेकर आई हूँ। युशाओ कहता है कि ये वाइन तो अच्छी है और वो उस वाइन को शाओशी के ऊपर डालने लगता है। फिर वो शाओशी को पकड़कर पानी में धक्का देने लगता है, जिससे शाओशी और वो दोनों ही पानी में गिर जाते हैं। युंजो गुस्से में कहता है कि इन दोनों भाई बहनों को किसने यहाँ आने दिया। युशाओ कहता है कि भाई मैंने इन्हें इनवाइट किया था पिछले बार की गलती को सुधारने के लिए, पर मुझे ये नहीं पता था कि ये दोनों बदला लेंगे। युंजो कहता है कि इन दोनों को यहाँ से बाहर कर दो, दोबारा ये हॉक्स में कदम ना रख पाए। शाओशी युंजो से कहती है कि प्लीज मेरे ब्रदर को मत निकालिए, सारी गलती मेरी है, मैं उसके लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हूँ। युशाओ कहता है कि मैंने सुना है कि तुम्हें मिट्टी की मूर्तियाँ बनाना बहुत पसंद है, तो क्यों ना आज ही हम तुम्हें मिट्टी की फिगर में बदल दें। और वो शाओशी में मिट्टी लगाने लगते हैं, जिससे युंजो को पुराने मोमेंट याद आने लगते हैं और अपने भाई को रोक देता है। उसका भाई कहता है कि ब्रदर अभी तो हमने ठीक से फन भी नहीं किया है। युंजो फिर भी उसे मना कर देता है। तब युशाओ अपना ब्रेसलेट उतार कर फेंक देता है और कहता है कि मेरा ब्रेसलेट गुम हो गया है और वो शाओशी पे ब्रेसलेट चोरी करने का ब्लेम लगाने लगता है। शाओशी युंजो से कहती है कि हम भले ही गरीब हैं, पर मैं कभी भी किसी चीज को नहीं चुराऊंगी, चाहे मैं भूख से मर ही क्यों न जाऊं। युंजो कहता है कि जब तुम इतनी श्योर हो तो तुम खुद को चेक करने दो। शाओशी कहती है कि बॉडी को चेक करना इलीगल है, मैंने कहा ना कि मैंने चोरी नहीं की है। तब युशाओ गार्ड को बुलाता है और शाओशी की बॉडी को चेक करने लगता है। शाओशी के भाई को गुस्सा आ जाता है और वो वाइन की बोतल को उठा लेता है। तभी युंजो अपने भाई को बचाने के लिए उसे डंडे से मार देता है, जिससे शाओशी का भाई इंजर्ड हो जाता है। तभी शाओशी का ब्रेसलेट भी गिर जाता है। वो अपने भाई के पास आ जाती है। गार्ड कहता है कि हमें ब्रेसलेट मिल गया है। युंजो कहता है कि जल्दी से इसके भाई को हॉस्पिटल ले जाओ। शाओशी कहती है कि नाटक करने की जरूरत नहीं है, हम जैसे लोग आपकी कार में कैसे बैठ सकते हैं, हम अपने आप ही हॉस्पिटल चले जाएंगे। इसके बाद हमें दिखाते हैं कि डॉक्टर फैंग को हॉस्पिटल से निकालने लगते हैं। काफी टाइम से बिल न भरने की वजह से शाओशी कहती है कि मैं पैसों का जुगाड़ कर रही हूँ, क्या आप मुझे थोड़ा और टाइम नहीं दे सकते? डॉक्टर कहते हैं कि ये हॉस्पिटल है, कोई चैरिटी नहीं, और वो उनका सामान फेंकने लगते हैं, जिसमें से युंजो को एक फोल्ड पेपर मिलता है। फ्लैशबैक में युंजो शाओशी को लेकर गिर जाता है। वो कहता है कि तुम ये क्या कर रही हो? शाओशी कहती है कि मैं कागज की क्रेन को मोड़ रही थी, मैंने सुना है कि हजार कागज की क्रेन को मोड़ने से आपकी विश पूरी होती है। मैं ट्राई करना चाहती थी ताकि तुम्हारी आंखें जल्दी से ठीक हो जाएं, पर तुमने सारी गिनती भुला दी है और सब कुछ इधर उधर बिखेर दिया है। प्रेजेंट में युंजो सोचता है कि शाओशी तो अनाथ थी और इस लड़की का तो एक भाई भी है, ये शाओशी कैसे हो सकती है? और वो शाओशी से कहता है कि मैं तुम्हारे भाई के लिए रिस्पॉन्सिबल हूँ, अगर तुम मेरे घर पर आकर काम करोगी तो बाद का सारा मेडिकल बिल तुम्हारी सैलरी से काट कर भर दिया जाएगा। शाओशी युंजो के घर काम करने के लिए रेडी हो जाती है। युंजो उसे अपने घर ले आता है, जहाँ वो बाकी के मैट से शाओशी को इंट्रोड्यूस करवाता है। वो कहता है कि ये नैन्सी है, अब से ये तुम लोगों के साथ काम करेगी, पर इसके हाथ पर चोट लगी है, इसलिए तुम लोग इस बात का ख्याल रखना। तभी बाकी की मैड आपस में बात करती है कि प्रेसिडेंट ने हमारी तो कभी इतनी केयर नहीं की, कहीं यहाँ सिस्टर सीसी को रिप्लेस तो नहीं करने आई है।
ये सुनकर सीसी शाओशी से स्टडी रूम की सफाई करवाती है और जानबूझकर युंजो की फेवरेट डोल को डेस्क के कोने पर रख देती है। सफाई करते वक्त शाओशी से वो डोल गिर जाती है और वो डोल टूट जाती है। नीचे युंजो आकर शाओशी के बारे में पूछता है। मैट कहती है कि मैंने उसे स्टडी रूम में जाते हुए देखा था। युंजो कहता है कि वहाँ जाने की परमिशन उसे किसने दी। दूसरी तरफ शाओशी को उस डोल को देखकर पुराने मोमेंट याद आने लगते हैं। तभी वहाँ युंजो भी आ जाता है। शाओशी कहती है कि मुझसे गलती से ये डोल टूट गई है, पर मैं इसे फिक्स कर सकती हूँ। युंजो कहता है कि तुम्हें मेरे रूम में आने के लिए किसने कहा? मैं पागल हूँ जो मैंने तुम्हारे जैसे लोगों को अपने घर में आने दिया। अपना सामान पैक करो और निकल जाओ यहाँ से। अब मैं किसी भी हॉस्पिटल को तुम्हारे भाई का इलाज नहीं करने दूंगा। शाओशी युंजो से कहती है कि मेरे भाई अभी रिकवर नहीं हुआ है, उसका इलाज मत रुकवाइए। तभी वहाँ यूशाओ भी आ जाता है। वो कहता है कि सुबह सुबह इतना शोर क्यों हो रहा है और ये पागल लड़की यहाँ क्या कर रही है। सीसी कहती है कि वाइस प्रेसिडेंट ही इसे यहाँ लेकर आए हैं, इसने उनकी फेवरेट डॉल को भी तोड़ दिया। युशाओ कहता है कि भाई इसने इतना बड़ा क्राइम किया है और आप इसे ऐसे ही जाने दे रहे हैं। युंजो कहता है कि तुम्हारा क्या मतलब है। युशाओ कहता है कि हमारे घर में टॉयलेट क्लीनर की जरूरत है, क्यों हम इसे वो काम दे दें। युंजो कहता है कि ठीक है और वो शाओशी को लास्ट वार्निंग देकर वहाँ से चला जाता है। फिर वो उस डॉल को फिक्स करने लगता है। युशाओ उससे कहता है कि इतने साल हो गए हैं, अभी तक आपको वो लड़की नहीं मिली है, तो क्यों ना आप किसी से शादी कर लें। युंजो कहता है कि अपना मुंह बंद रखो, दोबारा मुझे ये बातें नहीं सुननी। इसके बाद शाओशी को अपना खोया हुआ ब्रेसलेट वापस मिल जाता है। तभी पीछे से सीसी उस पर डंडे से हमला करती है। फिर वो उसे ले जाकर बुली करने लगती है। दूसरे सेक्रेटरी युंजो को फुटेज दिखाता है जिसमें वो शाओशी को देखता है। सेक्रेटरी कहता है कहीं नैन्सी ही वो लड़की तो नहीं है जिसने आपको बचाया था। सीसी जलते हुए कोयले को शाओशी के फेस पर लगाने जा रही होती है। तभी वहाँ युंजो आकर उसे रोक देता है। फिर वो शाओशी को उठाकर हॉस्पिटल ले आता है। जब शाओशी को होश आता है तब युंजो से कहता है कि मैंने तुम्हारे लिए बेस्ट डॉक्टर और मेडिसिन को अरेंज करवाया है और सीसी को भी घर से निकलवा दिया है, अब तुम्हें कोई बुली नहीं करेगा। फिर वो उसे वीडियो दिखाता है। वो कहता है कि पाँच साल पहले मेरी आंखें इंजर्ड हो गई थी, तब तुमने ही मुझे बचाया था। शाओशी कहती है कि आपको मेरी इस तरह इन्वेस्टिगेशन नहीं करनी चाहिए, मैं आपके पैसे लौटा दूंगी। युंजो सोचता है क्या मैं गलत हूँ या ये गुस्सा है इसलिए मुझे नहीं पहचान रही है। तभी नर्स आकर युंजो को बाहर भेज देती है। वो शाओशी से कहती है कि वो तुम्हारा बॉयफ्रेंड है ना, मैंने सुना है कि उसने तुम्हें बचाने के लिए अपना हाथ जला लिया था। इसके बाद शाओशी युंजो के लिए मेडिसिन वाला सूप लेकर आती है। युंजो उसे पीने लगता है। तब शाओशी कहती है कि ये मेडिसिन वाला सूप है, इसे एक बार में ज्यादा मत पीना। ये सुनकर युंजो को पुराने मोमेंट याद आने लगते हैं। वो शाओशी से कहता है कि तुम कौन हो और तुमने ये सूप बनाना कहाँ से सीखा। फिर वो उसका हाथ चेक करने लगता है। वो कहता है क्या तुम्हें कभी कोई ब्रेसलेट मिला है। तभी वहाँ यूशाहो भी आ जाता है। वो कहता है कि ये क्या हो रहा है। युंजो शाओशी से बाहर जाने के लिए बोलता है। यूशाहो अपने भाई से कहता है भाई क्या आप सच में उस लड़की से सीड्यूस होने लगे हैं, आपने सीसी को घर से क्यों निकाला। युंजो कहता है कि तुम्हें बड़ों के मैटर जानने की कोई जरूरत नहीं है। यूशाओ कहता है कि अब मैं कोई बच्चा नहीं हूँ, आप जाइए और उस नैन्सी को घर से निकालिए, अगर आप ये नहीं कर सकते तो मैं उसे अभी निकालने जाता हूँ। युंजो उसे धक्का दे देता है और कहता है कि उसे टच करने के बारे में सोचना भी मत। इसके बाद नर्स शाओशी से कहती है कि तुम्हारे भाई को होश आ गया है।
उसकी क्लास में उसे बाहर घुमाने ले गए हैं। शाओशी के भाई को यूशाओ ने फिर से पकड़ लिया होता है। शाओशी अपने भाई को बचाने आ जाती है। यूशाओ कहता है कि ओ कितना प्यारा सीन है, तुम दोनों भाई बहन मर क्यों नहीं जाते, आखिर तुमने मेरे भाई को सेड्यूस क्यों किया? शाओशी कहती है कि मैंने तुम्हारे भाई को सेड्यूस नहीं किया, मैं तो बस उन्हें मेडिसिन लगा रही थी। यूशाओ कहता है कि चुप रहो और वो फुटबॉल लेकर उन दोनों को मारने लगता है, पर यूशाओ आकर उन्हें बचा लेता है और अपने भाई को थप्पड़ मारता है। यूशाओ कहता है कि आप इन लोगों के लिए मुझे मार रहे हैं। युनजो कहता है कि तुमने गलती की है, इनसे माफी मांगो, पर यूशाओ वहाँ से बिना माफी मांगे ही चला जाता है। युनजो कहता है कि मैंने ही अपने भाई को बिगाड़ दिया है, मैं उसकी जगह तुम लोगों से माफी मांगता हूँ। इसके बाद यूशाओ बहुत ज़्यादा ड्रिंक कर लेता है। वो सेक्रेटरी से कहता है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो? सेक्रेटरी कहता है कि मैं वाइस प्रेसिडेंट को डॉक्यूमेंट देने आया हूँ। यूशाओ कहता है कि भाई घर पर नहीं है, लाओ ये पेपर मुझे दे दो। जब यूशाओ उस डॉक्यूमेंट को देखता है तब उसमें शाओशी और उसके भाई की इंफॉर्मेशन होती है। यूशाओ कहता है कहीं नैन्सी वो वुमन तो नहीं जिसे मेरा भाई ढूंढ रहा है, और वो उन पेपर को फाड़कर डस्टबिन में डाल देता है, जहां मैड उन पेपर को डस्टबिन से उठा लेती है। दूसरी तरफ यूशाओ नकली रिपोर्ट बनाकर अपने भाई के रूम में रख देता है। जब यूशाओ उस डॉक्यूमेंट को देखता है तब उसमें शाओशी को चोरी और डकैती करने वाली वुमन बताया जा रहा होता है। दूसरी तरफ शाओशी अपने ब्रेसलेट को बैग में रखकर काम करने चली जाती है। तभी यूशाओ अपना ब्रेसलेट उतारकर टेबल पे रख देता है। शाओशी उस ब्रेसलेट को देखकर कहती है कि मैंने अभी तो इसे अपने बैग में रखा था, फिर ये यहाँ कहाँ से आ गया, मुझे इसे दोबारा अपने बैग में रखना होगा। तभी यूशाओ उसका वीडियो बना लेता है। इसके बाद युनजो गार्ड से शाओशी को पकड़ने के लिए बोलता है। वो कहता है कि इस चोर को पकड़ लो। तभी उसका भाई भी कहने लगता है कि ब्रदर इसी ने ही मेरा ब्रेसलेट चुराया है। शाओशी उससे कहती है कि तुम कितनी बार मुझ पर चोरी का इल्जाम लगाओगे, क्या तुम्हें अभी तक खुशी नहीं मिली? तब युनजो उसे वीडियो दिखाता है और कहता है कि हमारे पास एविडेंस है। वो कहता है कि मुझे पता नहीं था कि तुम्हारा पेशा चोरी करना है, वो भी अपने बेवकूफ भाई का यूज करके। शाओशी कहती है कि आपको कोई गलतफहमी हुई है, मैं ऐसी नहीं हूँ। युनजो वहाँ शाओशी का सामान चेक करने को बोलता है। तब गार्ड उसके बैग से सारा सामान गिरा देते हैं, जिसमें से युनजो को एक बॉक्स मिलता है जिसमें शाओशी का ब्रेसलेट होता है। वो उसे खोलने ही जा रहा होता है। तभी यूशाओ कहता है कि मेरा ब्रेसलेट मिल गया है। शाओशी कहती है कि मेरा ब्रेसलेट है। युनजो कहता है कि हमारी फैमिली की विरासत है, क्या तुम्हें मैं पागल लगता हूँ? अब मैं तुम्हें पूरी लाइफ टाइम के लिए जेल भेज दूंगा। शाओशी कहती है कि प्लीज मैं जेल नहीं जा सकती, मेरा भाई हॉस्पिटल में है, उसे मेरी जरूरत है। युनजो कहता है कि ठीक है, इसे घर से बाहर फेंक दो। यूशाओ कहता है कि भाई आप इस लड़की को इतनी आसानी से कैसे छोड़ सकते हैं। युनजो कहता है कि अगर ये खबर बाहर फैली तो लोगों को ये लगेगा कि हम हमारी अमीरी का फायदा उठाकर कमजोरों पर धौंस जमाते हैं। दूसरी तरफ हमें सीसी को दिखाते हैं जिसका चेहरा युनजो ने बिगाड़ दिया होता है। वो शाओशी से बदला लेने की प्लानिंग कर रही होती है। इसके बाद डॉक्टर शाओशी से उसके भाई की सर्जरी के लिए एक मिलियन जमा करने को बोलते हैं। शाओशी रोने लगती है। वो कहती है कि मैं एक मिलियन कहाँ से लाऊंगी। तभी वहाँ मिस होंग आ जाती है। वो कहती है कि अगर तुम्हें पैसों की जरूरत है तो एक जगह का एड्रेस है, यहाँ तुम्हें सिर्फ गेस्ट के साथ वाइन पीना पड़ेगा, जिसके लिए तुम्हें तीन मिलियन मिलेंगे। शाओशी रेडी होकर बाहर में आ जाती है। होंग उसे मिस्टर कियान के पास ले आती है, जहाँ मिस्टर कियान उसे टच करने लगते हैं। शाओशी होंग से कहती है कि आपने तो सिर्फ वाइन पीने का कहा था, मैं ये सब नहीं कर सकती, और वो जाने लगती है।
होंग कहती है कि एक बार यहाँ आने के बाद कोई भी यहाँ से जा नहीं सकता। फिर वो मिस्टर क्यान से पैसे लेकर वहाँ से चली जाती है। युंजो भी उसी बार में अपने भाई को ढूँढने आता है। शाओशी बाहर आकर उससे हेल्प मांगती है, पर जब युंजो मुड़कर देखता है तो वहाँ कोई नहीं होता। फिर युंजो फुटेज को चेक करवाता है, जहाँ उसे वही ब्रेसलेट नजर आ जाता है। वो उस रूम में आकर मिस्टर क्यान को मारने लगता है। शाओशी वहाँ से छिपकर निकल जाती है। युंजो सेक्रेटरी से कहता है कि बाहर में आने वाली सभी लड़कियों की इन्फॉर्मेशन चेक करो। फिर वो खुशी में ड्रिंक करने लगता है। वो कहता है कि फाइनली पाँच सालों बाद शाओशी मुझे मिल गई। तभी उसे चक्कर से आने लगते हैं और वो नीचे गिर जाता है। तभी वहाँ सीसी प्लास्टिक सर्जरी करवा कर आ जाती है। युंजो उसे शाओशी कहने लगता है। सीसी कहती है कि हाँ मैं ही शाओशी हूँ। वो कहती है कि मुझे पहले तुम्हारा टेस्ट लेने दो कि हमारे बीच क्या क्या हुआ था, कहीं तुम सब कुछ भूल तो नहीं गए हो। युंजो उसे सारी बातें एक एक करके बताने लगता है और बेहोश होकर गिर जाता है। इसके बाद डॉक्टर शाओशी को फीस ना भरने की वजह से भगाने लगते हैं। तभी वहाँ सीसी आकर उसे काट देती है और वो उसे अपना नाम शाओशी बताती है। बदले में वो शाओशी से उसका ब्रेसलेट मांगती है। इसके बाद सीसी वही ब्रेसलेट पहनकर युंजो के सामने शाओशी बनकर आ जाती है और उसे हक कर लेती है। वो कहती है कि मैंने तुम्हें बहुत मिस किया। युंजो कहता है कि तुम इतने सालों से कहाँ थी? सीसी कहती है कि मैं चट्टानों से गिर गई थी, तब कुछ लोगों ने मुझे हॉस्पिटल पहुंचा दिया था। मैं कई सालों से कोमा में थी। जब मैं वापस तुम्हें ढूँढने आई तो तुम मुझे नहीं मिले। युंजो कहता है कि ये सब मेरी गलती है, तुम्हें मेरी वजह से ये सब झेलना पड़ा। बस तुम वेट करो, एक बार जब मेरा काम हो जाएगा तो मैं सबको अनाउंस करूंगा कि तुम ही मेरी फियांस हो। इसके बाद कुछ लोग अस्पताल से शाओशी के भाई को किडनैप कर लेते हैं। शाओशी को नर्स का कॉल आता है। वो कहती है कि तुम्हारे भाई को कुछ लोग उठा कर ले गए हैं। शाओशी युंजो के पास आ जाती है और कहती है कि मेरे भाई कहाँ है। युंजो कहता है कि मुझे नहीं पता कि तुम्हारा भाई कहाँ है, चाकू को नीचे रखो। शाओशी कहती है कि काले कपड़े पहनने वालों ने ही मेरे भाई को किडनैप किया है, तुम्हारे अलावा और उसे कौन ले जा सकता है। तभी वहाँ सीसी भी आ जाती है। युंजो शाओशी का हाथ मोड़कर चाकू गिरा देता है और उसे पकड़ लेता है। सीसी नाटक करती है कि तुम ये क्या कर रहे हो। युंजो कहता है क्या तुम इसे जानती हो? सीसी कहती है कि हाँ, हॉस्पिटल में मैंने इसकी हेल्प की थी क्योंकि इसके पास इसके भाई की सर्जरी के लिए पैसे नहीं थे। और वो शाओशी को छुड़ाने लगती है। वो युंजो से कहती है कि हमें इसकी हेल्प करनी चाहिए और इसे कुछ दिनों के लिए हमारे घर में रखना चाहिए। सुबह यूशाओ शाओशी को देखकर गुस्सा करता है। वो कहता है कि इसे यहाँ कौन लाया है। सीसी कहती है कि ये मेरी फ्रेंड है। फिर वो लोग खाना खाने बैठ जाते हैं, जहाँ सीसी यूशाओ के सूप में पीनट पाउडर मिला देती है। सूप पीने के बाद यूशाओ को एलर्जी होने लगती है। वो कहता है कि सूप में किसी ने पीनट पाउडर मिलाया है। युंजो कहता है कि तुम्हें और शाओशी दोनों को ही पीनट से एलर्जी है, घर में कोई भी पीनट पाउडर नहीं ला सकता। यूशाओ शाओशी की तरफ इशारा करने लगता है। शाओशी कहती है कि मैं ऐसा नहीं कर सकती, मुझे भी पीनट से एलर्जी है, फिर मैं किसी और को हार्म क्यों करूंगी। युंजो उसे पीनट सूप पिलाने लगता है, जिससे शाओशी को एलर्जी होने लगती है। वो लोग उसे वैसे ही छोड़कर यूशाओ को हॉस्पिटल लेकर चले जाते हैं।
शाओशी को पुराने मोमेंट याद आने लगते हैं, जिसमें युनजो से कहता है कि सॉरी, मुझे पता नहीं था कि तुम्हें पीनट से एलर्जी है, मेरे भाई को भी पीनट से एलर्जी है, मैं हमेशा इस बात का ख्याल रखता था। शाओशी कहती है कि तुम हमेशा मुझे पिगी पिगी कहकर बुलाते थे ना, तो देखो आज मैं सच में पिगी बन गई हूँ। तभी घबराकर शाओशी की आंखें खुल जाती है। वो कहती है तो ये सिर्फ एक सपना था। नर्स कहती है क्या तुम पागल हो, आज तुम्हारी जान चली ही जाती, तुम्हें पीनट से दूर रहना चाहिए। फिर वो कहती है क्या तुम्हें तुम्हारा भाई मिला? शाओशी को कॉल आता है कि तुम्हारा भाई मेरे पास है, अगर तुम उसे बचाना चाहती हो तो इस एड्रेस पर आ जाओ। जब शाओशी उस एड्रेस पर जाती है तब वहाँ एक आदमी उसका भाई बनकर बैठ जाता है। शाओशी कहती है कि तुम कौन हो और मेरा भाई कहाँ है? गुंडा कहता है कि मुझे नहीं पता कि तुम्हारा भाई कहाँ है, पर कोई तुम्हारी जिंदगी चाहता है, और वो चाकू निकालकर शाओशी पे हमला करने लगता है। तभी वहाँ की लाइट चली जाती है। शाओशी उस गुंडे को मारकर चाकू उठा लेती है। तभी पीछे से सीसी उसके कंधे पर हाथ रखती है। शाओशी उसे गुंडा समझकर उस पर हमला करती है, जिससे सीसी की आंखों पर लग जाती है। अस्पताल में जुंजो आकर शाओशी को थप्पड़ मारता है। वो कहता है कि तुमने शाओशी को हर्ट क्यों किया, मैंने उसे पाँच सालों तक ढूंढा था। शाओशी कहती है कि मुझे नहीं पता कि ऐसा क्यों हुआ। सुबह मुझे कॉल आया था, किसी ने मुझे अपने भाई को बचाने के लिए बुलाया था। जब मैं वहाँ गई तो कोई मुझे मारने लगा, तब पता नहीं शाओशी बीच में कहाँ से आ गई। युनजो कहता है क्या तुम मुझे बेवकूफ समझती हो, तुमने शाओशी को मैसेज करके वहाँ बुलाया था। शाओशी कहती है कि मैंने ये नहीं किया। इसके बाद शाओशी सीसी से माफी मांगने लगती है, पर सीसी उससे डरने लगती है। तब युनजो उसे धक्का देकर गिरा देता है, जिससे शाओशी के सर पर चोट लग जाती है और उसे पुराने मोमेंट याद आने लगते हैं। तभी डॉक्टर आकर कहता है कि मिस शाओशी की आंखें डैमेज हो गई हैं, हमें जल्द से जल्द कॉर्निया का ट्रांसप्लांट करना होगा, वरना ये लाइफ टाइम के लिए ब्लाइंड हो जाएंगी। पर हॉस्पिटल में कोई भी सुटेबल कॉर्निया नहीं है। युनजो शाओशी की तरफ देखकर कहता है कि इसने ही शाओशी की आंखों को हर्ट किया है, अब इसे ही अपनी आंखों को शाओशी के साथ एक्सचेंज करना होगा, और वो गार्ड से शाओशी को पकड़कर ले जाने के लिए बोलता है। इसके बाद नर्स शाओशी से कहती है कि अभी अभी तुम्हारी सर्जरी हुई है, तुम्हें केयरफुल रहना होगा। फिर वो कहती है कि पाँच साल पहले मिस्टर फू की आंखें भी इंजर्ड हो गई थी, तब मुझे ये नहीं पता था कि वो इतना क्रूल निकलेगा। फ्लैशबैक में दिखाते हैं कि इंजो सर्जरी के बाद शाओशी को ढूंढने लगता है। तब उसका भाई आकर उसे रोकता है और कहता है कि हमने उस लड़की को बहुत ढूंढा पर वो हमें कहीं नहीं मिली। युनजो कहता है कि उसके हाथ में एक ब्रेसलेट है जो मैंने ही उसे दिया था। प्रेजेंट में शाओशी ये सब सुन के चौंक जाती है। नर्स कहती है कि मैंने अपने कानों से सुना था वो एक ब्रेसलेट की बात कर रहे थे। शाओशी सोचती है तो जो सपने मैं देखती थी वो सच है और सपनों में जो इंसान है वो युनजे है। वो कहती है कि मुझे अपना ब्रेसलेट वापस लाना होगा, मुझे जानना है कि मैं कौन हूँ। इसके बाद शाओशी सीसी से अपना ब्रेसलेट मांगने आती है। वो कहती है कि मैं तुम्हारे पैसे चुकाने का कोई और रास्ता ढूंढ लूंगी, पर मुझे मेरा ब्रेसलेट वापस दे दो। तब सीसी उस पर इल्जाम लगाने लगती है। युनजो आकर शाओशी को धक्का दे देता है। सीसी युनजो से कहती है कि नैन्सी मुझसे आंखें वापस मांग रही है, वो कह रही है कि मैंने उसकी आंखें चुराई है। शाओशी कहती है कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं कहा है, मैं सिर्फ अपना ब्रेसलेट लेने वापस आई हूँ। पाँच साल पहले मैं पहाड़ों से गिर गई थी, तब फैंग और उसकी मदर ने ही मुझे बचाया था। उस टाइम से ही मैं ये ब्रेसलेट अपने हाथों में पहनती थी, पर अब मुझे लग रहा है कि ये ब्रेसलेट तुमने ही मुझे दिया है। तब सीसी उसे थप्पड़ मारती है और कहती है कि मैंने तुम्हें अपनी फ्रेंड समझकर युनजो और हमारे बीच की सारी बातें बताई और तुम अब उन्हीं बातों का यूज करके हमारे बीच दरार डालना चाहती हो। शाओशी कहती है कि मैं झूठ नहीं बोल रही हूँ, मुझे मेरा ब्रेसलेट वापस दो। युनजो उसे थप्पड़ मारता है और कहता है कि मुझे तुम्हें और तुम्हारे भाई को साथ में नहीं रहने देना चाहिए था। शाओशी कहती है क्या तुमने ही मेरे भाई को गायब करवाया है? युनजो कहता है कि ऑफकोर्स मैंने कचरे की तरह उसका सफाया कर दिया है। शाओशी कहती है कि तुम कितने क्रूल हो, तुम्हें इस क्रूलिटी की कीमत एक दिन चुकानी पड़ेगी। युनजो गार्ड से कहता है कि इसे मेंटल असाइलम में ले जाओ। इसके बाद सीसी शाओशी से मिलने मेंटल असाइलम आती है। शाओशी कहती है कि तुमने मुझे जानबूझकर फंसाया है ना, तुम क्या चाहती हो? सीसी कहती है कि मैंने तुम्हारे जैसी बेवकूफ लड़की अपनी लाइफ में कभी नहीं देखी। शाओशी उसकी आवाज सुनकर समझ जाती है कि वो सीसी है। सीसी कहती है कि मैंने ये नहीं सोचा था कि अपना फेस चेंज करने के बाद भी मैं तुम्हारी लाइफ को मौत से भी बदतर बना दूंगी। मैंने इतने सालों तक फू फैमिली में काम किया, वो भी सिर्फ युनजो की वाइफ बनने के लिए, और उसने तुम्हारे लिए मुझे बर्बाद कर दिया। फिर वो कहती है कि तुम हमेशा से जानना चाहती थी ना कि तुम कौन हो, आज मैं तुम्हें याद दिलाने में हेल्प करती हूँ, और उसे इंजेक्शन लगा देती है। दूसरी तरफ नर्स युशाओ के हाथ में ब्रेसलेट देखकर कहती है कि ऐसा ही ब्रेसलेट तो मैंने किसी और के हाथों में भी देखा है। युशाओ कहता है कि वर्ल्ड में ऐसे सिर्फ दो ही ब्रेसलेट हैं, तुमने इसे कहाँ देखा? नर्स कहती है कि मैंने इसे नैन्सी के हाथों में देखा था, वो कई सालों से इस ब्रेसलेट को पहने हुए है। ये सुन के युनजो चौंक जाता है। वो कहता है क्या वो ब्रेसलेट सच में उसका है, मुझे उसे ढूंढने जाना होगा। तब युशाओ कहता है कि ब्रदर क्या वो लड़की मुझसे भी ज्यादा इम्पोर्टेंट है? युनजो कहता है कि तुम्हारा क्या मतलब है, क्या तुम मुझसे कुछ छुपा रहे हो? युशाओ कहता है कि नैन्सी वही लड़की है जिसने आपको पाँच साल पहले बचाया था। मैंने सेक्रेटरी की फाइल को बदल दिया था, मैं बस उसे घर से भगाना चाहता था। ये सुनकर युनजो खुद को मारने लगता है। तब उसका भाई उसे रोकता है। युनजो कहता है कि मैंने तुम्हारी परवरिश ठीक से नहीं की, तुम बहुत ही ज्यादा मतलबी बन गए हो। अगर नैन्सी वही इंसान है तो मैं अपने आप को कभी माफ नहीं कर पाऊंगा। फिर वो घर आकर चेकिंग करने लगता है, जिससे उसे फ्लावर पॉट से एक मोबाइल मिलता है। उसमें डॉक्टर का कॉल आता है। वो कहता है कि मिस सीसी, आपकी प्लास्टिक सर्जरी सक्सेसफुल हो गई है, आपको दो दिनों के अंदर दोबारा हॉस्पिटल में आकर चेकअप करवाना है। तभी वहाँ दूसरी मेड भी सीसी का नाम लेकर रूम में आ जाती है। युनजो से कहता है कि तुम किसका नाम ले रही थी, मुझे सच सच बताओ। मैट कहती है कि मुझे माफ कर दीजिए, ये सब करने के लिए सीसी ने ही मुझे फोर्स किया था, मैंने उसे घर की सारी इन्फॉर्मेशन दी थी। युनजो गार्ड से उस वुमन को घर से बाहर फेंकने के लिए बोलता है। इसके बाद शाओशी को सब याद आ जाता है। सीसी उसके हाथ खोल देती है और कहती है कि तुम जा सकती हो। शाओशी कहती है क्या तुम्हें डर नहीं लग रहा कि मैं युनजो को सब बता दूंगी? सीसी कहती है कि जिस आदमी को एक ब्रेसलेट से बेवकूफ बनाया जा सकता है वो तुम्हारी बात का क्या ही यकीन करेगा। इसके बाद युनजो भी वहाँ आ जाता है। सीसी वहाँ बैठी रहती है। युनजो उसे थप्पड़ मारता है और कहता है कि नैन्सी कहाँ है? सीसी एक्टिंग करती है कि तुम नैन्सी की बातों का भरोसा कर रहे हो। युनजो कहता है कि आखिर तुम कब तक मेरे साथ ऐसी चालें चलोगी, और वो उसे फोटो दिखाता है। वो कहता है कि जब से तुमने फू फैमिली छोड़ी थी तब से तुमने ये प्लानिंग करना शुरू कर दी थी। तुमने नैन्सी का ब्रेसलेट चुराकर अपना लुक बदलकर मेरे क्लोज आने की कोशिश की थी। फिर युनजो सीसी को मेंटल असाइलम में बांधकर चला जाता है। दूसरी तरफ शाओशी पहाड़ों से कूदने लगती है। युनजो आकर उससे रोकता है और कहता है कि मैं जानता हूँ कि मैं गलत था, क्या तुम मुझे एक और चांस दे सकती हो?
शाओशी कहती है कि आज से हमारे बीच जो भी रिलेशन था वो खत्म होता है, मैं तुम्हें दोबारा अपनी नेक्स्ट लाइफ में कभी नहीं मिलना चाहती, और वो कूद जाती है। तीन साल हो जाते हैं, जुनजो अपने डॉल को लेकर वहीं बैठा रहता है। तभी वहाँ सेक्रेटरी आ जाता है। वो कहता है कि मिस्टर फू, आजकल आप कंपनी में क्यों नहीं आते हैं, हमारे स्टॉक लगातार गिर रहे हैं, सेकंड मास्टर कुछ भी नहीं जानते हैं, फिर भी आपने कंपनी को उनके हाथों में सौंप दिया है। और वो अपना रिजाइनिंग लेटर उन्हें दे देता है। वो कहता है कि जी ग्रुप सभी कंपनियों के साथ मिलकर हमारी कंपनी को दबाना चाहता है। जी ग्रुप का प्रेसिडेंट जी फैंग ही है। ये सुनकर युनजो चौंक जाता है। फिर वो जी ग्रुप के प्रेसिडेंट से मिलने आ जाता है, जहां गार्ड उसे धक्का देकर भगा देते हैं। तभी कुछ लड़कियां आपस में बात कर रही होती हैं कि फू फैमिली के सेकंड मास्टर को लाइव पीटा जा रहा है। युनजो उन लड़कियों का मोबाइल देखता है तो उसमें उसका भाई लोगों से पिट रहा होता है। युशाओ के दोस्त उससे कहते हैं कि अब तुम कोई रिच मैन नहीं हो, तुम्हारी कंपनी जल्द ही बैंकरप्ट होने वाली है, और वो उसे फुटबॉल से मारने लगते हैं। तभी वहाँ फैंग आकर उन्हें मारता है और उन्हें वहाँ से भगा देता है। तभी युनजो भी वहाँ आ जाता है। युशाओ उससे कहता है कि फैंग ने ही मुझे बचाया है। युनजो फैंग से कहता है कि तुम्हारी सिस्टर कहाँ है। फैंग कहता है कि तुम जानना चाहते हो ना कि मेरी सिस्टर कहाँ है, तो मेरे साथ चलो, और वो उसे पहाड़ों की चोटी पर ले आता है। वो कहता है कि तीन साल पहले यही तुमने मेरी सिस्टर को मरने के लिए फोर्स किया था। युनजो कहता है कि वो मर नहीं सकती। तब फैंग उसे मारने लगता है। वो कहता है कि तुम्हारा सॉरी मेरी सिस्टर के दर्द की भरपाई नहीं कर सकता, मैं चाहता हूँ कि अब तुम अपनी सारी लाइफ इसी गिल्ट में जियो। इसके बाद फैंग अपने सिस्टर के पास वापस आ जाता है। फ्लैशबैक में दिखाते हैं कि जब शाओशी को होश आता है तब फैंग उसके सामने खड़ा होता है। शाओशी कहती है कि मुझे तो लगा कि मैं मर जाऊंगी। फैंग कहता है कि तुम मरी नहीं हो और ना ही मैं मरा हूँ, पर जब उस दिन मैं पहाड़ों पर गया था तब तुम बुरी तरह से इंजर्ड हो गई थी। कई सारे डॉक्टरों ने तुम्हें दिन रात ट्रीटमेंट करके बचाया है। शाओशी कहती है पर तुम कैसे बचे? फैंग कहता है कि जिस दिन सीसी के आदमी ने मुझे किडनैप कर लिया था उसी दिन मेरे अंकल ने मुझे बचा लिया था। उन्होंने ही मुझे बेस्ट डॉक्टर को दिखाया जिससे मेरी बीमारी ठीक हो गई। फिर वो कहता है कि इंजो तुम्हें सब जगह ढूंढ रहा है। शाओशी कहती है कि उसे ये मत बताना कि मैं जिंदा हूँ, मैं उससे कोई मतलब नहीं रखना चाहती। इसके बाद फैंग शाओशी को घर छोड़कर कंपनी में काम करने चला जाता है। तभी वहाँ सीसी कार लेकर शाओशी को हिट करने आ रही होती है, पर युनजो बीच में आ जाता है और हर्ट हो जाता है। शाओशी उसके पास आकर कहती है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो? युनजो कहता है कि मैं जानता था कि तुम जिंदा हो, मैं तो बस तुम्हें यहाँ देखने आया था कि तुम कैसे रह रही हो। शाओशी कहती है कि बोलना बंद करो, हमें हॉस्पिटल चलना होगा। युनजो कहता है कि अब बहुत देर हो गई है, मेरे जैसा इंसान जीने के लायक नहीं है। मैंने तुमसे कहा था ना कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ और हमेशा तुम्हें प्रोटेक्ट करूंगा, पर मैं अपना वादा कभी नहीं निभा पाया। शाओशी कहती है कि मैंने अभी तक तुम्हें माफ नहीं किया है, तुम इतनी आसानी से नहीं मर सकते। युनजो कहता है कि मुझे तुम्हारी माफी नहीं चाहिए, मैं बस चाहता हूँ कि तुम मुझे याद रखो कि एक पागल था जो तुमसे प्यार करता था, जिसकी दुनिया सिर्फ तुम हुआ करती थी। और ये कहकर वो मर जाता है। इसके बाद हमें कुछ सालों बाद का सीन दिखाते हैं। फैंग अपनी सिस्टर से कहता है कि सीसी को पकड़ लिया गया है, अब वो अपनी सारी लाइफ जेल में ही बिताएगी। फिर वो अपनी सिस्टर से कहता है क्या तुमने युनजो को माफ कर दिया है? शाओशी कहती है कि मैं अपनी सारी जिंदगी नफरत पर वेस्ट नहीं करना चाहती, मैं उसे माफ नहीं कर सकती, पर मैं होप करती हूँ कि अगले जन्म में वो खुश रह सके। और इसी के साथ ये ड्रामा यही खत्म होता है।